hello friend, आज का हमारा जो वीडियो है वह भारत के साथ नामों पे और 7 name of India जो है इसके बारे में जो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्या आप जानते हैं कि भारत को भिन्न भिन्न नामों से कब कब पुकारा गया है? है ना, हमारा देश भारत है, हम अपने देश का नाम अगर नहीं जानते हैं तो ये हमारे लिए जो है एक गर्व की बात नहीं होगी, एक अच्छी बात नहीं होगी। तो इसलिए जो है हम जिस देश में रहते हैं कम से कम उसके हिस्ट्री के बारे में हमें जो है इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। तो इसीलिए जो है मैं ये वीडियो लेकर के आई हूँ उन सभी के लिए जो इंडिया के हैं, प्लस वो सारे स्टूडेंट, वो सारे मेरे फ्रेंड जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसा वीडियो है जो एक तो आपको नॉलेज देता है, प्लस जो आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव के लिए एग्ज़ाम के लिए जो है ये हेल्पफुल है। क्योंकि जो नाम है वो जो है किसी न किसी तरीके से घुमा करके जो है आपके क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। तो इसलिए मैं जो ये खास वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ कि भारत के जो सात नाम हैं वो तो सभी लोग जानते होंगे, लेकिन हमें क्या जानना है इस वीडियो में कि भारत को जो है किस समय, मतलब कब कब जो है भिन्न भिन्न नामों से पुकारा गया है। और इसीलिए जो है मैं आज का ये जो टॉपिक रखी हूँ, देश एक नाम अनेक, है ना। हमारे जो, जो टॉपिक है आज का वो है देश एक और नाम अनेक, है ना। हमारा जो देश भारत है इसका टॉपिक मैं रखी हूँ देश एक नाम अनेक, क्योंकि ये नॉर्मल सी जो है ये एकदम सही इसका जो है आपका टाइटल है, सही जो है ये टॉपिक है कि हमारा देश तो एक है लेकिन इसके जो नाम जो है वो अनेक हैं। तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn history with Rekha में। और आज के इस वीडियो में हम लोग जो है फुल हिस्ट्री जानेंगे कि हमारे देश का जो नाम भारत है वो कब कब जो है अलग-अलग नामों से पुकारा गया था। तो आइए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि भारत का जो सबसे पुराना नाम है वो क्या है, तो जम्मू द्वीप, है ना। जम्मू द्वीप जो है ये किस समय पुकारा गया था, तो जम्मू द्वीप के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन मिलता है किससे, तो बौद्धिक साहित्य से, है ना। जम्मू द्वीप जो है इसकी जानकारी हमें जो है वो कहाँ से मिलती है, तो बौद्धिक साहित्य से मिलती है। मतलब कि जो बौद्धिस्ट हुआ करते थे वो जो है इंडिया को जो है, भारत को जो है जम्मू द्वीप कहते थे। अब जो है नेक्स्ट है आर्यवर्त। ये जो है हमें पतंजलि बुक में मेंशन, मेंशन मिला है, है ना। पतंजलि बुक में जो है हमारे देश का नाम जो है आर्यवर्त जो है ये लिखा गया है। और आर्यवर्त जो है वो किसे कहा गया है ये भी जानना हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आर्यन जहाँ रहते थे उसे जो है आर्यवर्त कहा गया है, उस प्लेस को, है ना। आर्यन जहाँ रहते थे उस प्लेस को जो है आपका आर्यवर्त कहा गया है। और ये नाम जो है हमें कहाँ मिलता है, तो पतंजलि बुक में। फिर है नेक्स्ट आपका जो है भारतवर्ष। भारतवर्ष जो है इसके बारे में मेंशन कहाँ है, तो ऋग्वेद में। तो अगर ये सब देखें तो एक समझ ये जो है आपका एंशिएंट टाइम में जो है ये पुकारा गया है, है ना। एंशिएंट टाइम में जो है ये सब सारे नाम जो है दिए गए थे आपका जम्मू द्वीप, आर्यवर्त, भारत, लेकिन हाँ, ये इंपॉर्टेंट है कि कब कब जो है आपका जो है किस साहित्य में या किन लोगों ने जो है इन्हें डिफरेंट नेम से पुकारा था। नेक्स्ट जो है हमारा है सप्त सिंधु। सप्त सिंधु जो है हमें पार्शियन जैन अवस्था जो बुक है, हॉली बुक जो है आपका, उससे जो है हमें मिलता है कि जैन अवस्था में जो है भारत को जो है सप्त सिंधु कहा गया है। फिर आपका हिंद, हिंद जो है ये क्या बोल रहा है कि इन इंडस रिवर जो था आपका सिंधु नदी के जो है पूर्वी हिस्सों का जो क्षेत्र हुआ करता था उसे जो है हिंद कहा गया है। फिर है आपका हिंदुस्तान। हिंदुस्तान वर्ड जो है आपका जो है मिडिवल पीरियड में जो है ये आया और ये जो है इस्लामिक वर्ड है, इस्लामिकों ने जो है भारत को जो है हिंदुस्तान कह के पुकारा था। जैसे सबसे पहले जो है मिराज उल, उल सुराज जो था वो पुकारा, फिर जो है बाबर जब आया था तो वो भारत को जो है हिंदुस्तान कहा था कि मतलब हिंदुओं का देश है तो वो हिंदुस्तान है। फिर है आपका जो है इंडिया। इंडिया जो है ये एक अंग्रेज़ी वर्ड है और इंडिया का ही जो है संस्कृत वर्ड जो है वो क्या है आपका, तो भारत है, है ना। इंडिया का ही जो है संस्कृत वर्ड जो है वो क्या है, सॉरी हाँ, संस्कृत वर्ड जो है वो क्या है आपका भारत, इंडिया का, है ना। इंडिया का ही जो संस्कृत वर्ड है वो है आपका भारत। अब जो है हमें ये चीज़ भी यहाँ पे ध्यान रखना है, जैसे कि आप लोग जो है नहीं ध्यान देते होगे तो इतना नाम तो आप ज़रूर जानते होगे कि हिंदुस्तान नाम है, है ना, हिंदुस्तान नाम है, इंडिया नाम है, भारतवर्ष और आर्यवर्त, इतना ज़रूर सुने होंगे आप। लेकिन हमें याद क्या रखना है, जम्मू द्वीप। तो पंडित जी देखते होंगे कि पंडित जी जब जब पूजा कराते हैं तो वो जो है जो मंत्र का उच्चारण करते हैं तो वो जरूर ये कहते हैं भारतवर्ष जम्मू द्वीप आर्यवर्त। तो तीन नाम तो आपका जो है यहीं पे हो गया, अगर आपने कभी ध्यान से इस चीज़ को सुना होगा तो। अब जो है सप्त सिंधु है ना, सिंधु नदी जो है क्या आसपास का जो क्षेत्र था वहाँ के क्षेत्रों को जो है सप्त मतलब वहाँ के जो पे जो लोग जो सर्वाइव करते थे, जो लोग रहते थे, उसे जो है सप्त सिंधु कहा गया था। और हिंद जो है आपका मतलब कि पूर्वी हिस्सा, सिंधु के, सिंधु नदी के जो आपका पूर्वी हिस्से का जो क्षेत्र था उसे जो है आपका हिंद कह के पुकारा गया था। और वही हिंद जो है आगे चल करके जो है हिंदुस्तान कहलाया था इस्लामिकों के द्वारा। और इंडिया जो है वो एक अंग्रेजी वर्ड है। और आज प्रेजेंट टाइम में हम लोग तीन नाम तो कम से कम जानते ही हैं, भारत, इंडिया और हिंदुस्तान। तो ये जो है आपके जो है सात नाम जो हैं भारत के, इसे जो है याद रखना है। और ये भी हमें याद रखना है कि कब कब जो है किस किस समय में जो है किन लोगों ने जो है इन्हें इसे जो है अलग अलग नाम दिया था। जैसे एक बार मैं फिर से जो है इसको रिपीट कर देती हूँ। जम्मू द्वीप का होगा आपका बौद्धिक साहित्य, है ना, बौद्धिक साहित्य से, बौद्धिक लिटरेचर से हमें जो है जम्मू द्वीप के बारे में पता चलता है कि भारत को जो है जम्मू द्वीप कहा जाता था। फिर आर्यवर्त जो है ये पतंजलि जो बुक था आपका उसमें जो है मेंशन किया गया है, मतलब हमारे देश का नाम जो है आर्यवर्त जो है वो मेंशन किया गया है एंशिएंट टाइम में। भारतवर्ष जो है ये आपका ऋग्वेद में जो है मेंशन किया गया है। फिर जो है आपका भारतवर्ष हो गया, तो एक तरीके से देखा जाए तो जम्मू द्वीप, आर्यवर्त और भारतवर्ष ये जो है आपका कब हो गया, एंशिएंट टाइम का। तो इसे जो है आपको देखना होगा कि ये जो है एंशिएंट टाइम का हो गया।
फिर है यहाँ पे जो है सप्त सिंधु, है ना, सप्त सिंधु जो है ये जैन अवस्था के बुक से जो है हमें मिलता है। जो है जैन अवस्था कैसा बुक है, तो ये एक जो है पार्सियन का जो है एक हॉली बुक है। फिर आपका जो है ये हिंद, हिंद जो है ये जो आपका पूर्वी हिस्से का क्षेत्र जो है सिंधु नदी जो था आपका, सिंधु नदी के पूर्वी हिस्से का जो क्षेत्र था उस, उस क्षेत्र को जो है हिंद कहा जाता था। और वही हिंद जो है आगे चल करके हिंदुस्तान कहलाया, वो भी किसके द्वारा, तो इस्लामिकों के द्वारा। सबसे पहले जो है इंडिया का जो है नाम जो है मतलब कि हिंदुस्तान कहने वाला जो है वो पर्सन कौन था, तो सबसे पहले जो है आपका हिंदुस्तान नाम देने वाला पर्सन जो है इंडिया को कौन था, तो मिराज ए सिराज था, है ना। मिराज ए सिराज जो था, उसके बाद जो है आपका बाबर हो जाएगा। फिर जो है आपका इंडिया, ये जो है आपका एक तरीके से हम मॉडर्न कह सकते हैं। तो आप देखोगे तो ये तीन जो हो गया आपका एंशिएंट टाइम का हो गया, ये जो है आपका जो है मिडेबल टाइम का हो गया आपका, और ये जो है आपका मॉडर्न हो गया, है ना। ये तीनों जो है आपका तीन टाइम का हो गया, मिडेबल सॉरी एंशिएंट, मिडेबल और मॉडर्न। तो फ्रेंड ये था हमारा आज का वीडियो, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके जो कॉन्सेप्ट होंगे, वो जो डाउट होंगे वो क्लियर हो गए होंगे कि कब कब जो है भारत को किन किन नामों से pukara Gaya है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, और हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब।